हर एक सभी यादवों को, किसान को, गरीब को, सभी को लोकतंत्र में मुख्यमंत्री बनने का अधिकार है। अभी तो साफ साफ कल धमकी दिए कि हमको छोड़ करके कोई मुख्यमंत्री बनने की कोशिश करेगा तो कोई भी यादव का बेटा हमको छोड़कर मुख्यमंत्री बनने का कोशिश करेगा तो उसको ठंडा कर दिया जाएगा। इस प्रकार की अराजकता।
ये कल bihar के डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने इस बात को कहा था कि कोई भी अगर इस तरीके से जो केंद्र के मंत्री बने हुए हैं और इस तरीके से कर रहे हैं, cbi की रेड मरवा रहे हैं, तो वो जान ले कि bihar है और bihar में ठंडा कर देंगे, दिल्ली से बचाने के लिए यहाँ कोई नहीं आएगा। इस बात को कल tejashwi yadav ने कहा था। और देखिए आज bihar की जिस तरीके से बात करें तो नित्यानंद राय का भी इसके ऊपर जवाब सामने आया। नित्यानंद राय ने कहा कि भैंस का दूध गार ले, कौन कितना दूध गारता है पता चल जाएगा कि असली कौन है नकली कौन है। जिसके बाद rjd की तरफ से भी लगातार जो जवाब है वो दिया जा रहा है। लेकिन अब इसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी के नेता ने जो है वो सवाल खड़े किए कि क्या भाजपा या जो यादव का बेटा है वो सिर्फ लालू यादव का ही बेटा मुख्यमंत्री बन सकता है क्या? क्या कोई अन्य यादव का बेटा मुख्यमंत्री नहीं बन सकता? ये सवाल जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने पूछा है। किस तरीके से jivesh मिश्रा जो bihar सरकार के पूर्व मंत्री हैं, उन्होंने सवाल पूछा है कि क्या यादव का बेटा सिर्फ लालू यादव का ही बेटा है और कोई यादव का बेटा मुख्यमंत्री नहीं बन सकता है? सुनिए उनके बयान।
यादव के बेटे ही उप मुख्यमंत्री बनेंगे और मुख्यमंत्री बनेंगे और कोई यादव का बेटा मुख्यमंत्री नहीं बनेगा, ऐसी मंशा लेकर नहीं चले। हर एक सभी यादवों को, किसान को, गरीब को, सभी को लोकतंत्र में मुख्यमंत्री बनने का अधिकार है। अभी तो साफ साफ कल धमकी दिए कि हमको छोड़ करके कोई मुख्यमंत्री बनने की कोशिश करेगा तो कोई भी यादव का बेटा हमको छोड़कर मुख्यमंत्री बनने का कोशिश करेगा तो उसको ठंडा कर दिया जाएगा। इस प्रकार की अराजकता, इस प्रकार का सत्ता चलाने वाले लोग इतने अराजक हो जाएंगे। नीतीश कुमार निरीह कुमार बने हुए हैं, उनको संज्ञान लेना चाहिए और इस पर कार्रवाई करनी चाहिए।
नित्यानंद राय ने भी कहा है कि हम भैंस का दूध गारते हैं, वो भी दूध गार के दिखाएं।
अरे तो नित्यानंद राय ओरिजिनल यादव न है, ओरिजिनल यादव है। नित्यानंद राय के सामने टिकना बड़ा मुश्किल है उसके तेज के सामने। लेकिन मैंने दूसरी बात कहा, मैंने कहा कि एक ही यादव परिवार को इस bihar में उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री होने का अधिकार नहीं है। सभी यादव के बेटे को भी मुख्यमंत्री बनने का यहाँ अधिकार है। गरीब गुरबा किसान, गाय दूहने वाला, भैंस दूहने वाला, सभी यादवों के बेटे को भी यह संविधान समान रूप से अवसर दिया है, उसको भी मुख्यमंत्री बनने का अधिकार है। अगर वह मुख्यमंत्री बनने की बात करता है तो अराजक सत्ता कहती है कि उसको ठंडा कर देंगे, अपने आप में हास्यास्पद।